Hey boys and girls students, सभी के सभी बहुत बहुत करता हूं यार स्वागत अपने चैनल educational point पे आने के लिए। और फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की Biology Class 2, जिसमें हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेंगे 35 क्वेश्चन। और मैंने इसका पार्ट 1 पढ़ा रखा हूं, आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आया था और आप लोग रिक्वेस्ट के साथ इसके पार्ट 2 जरूर लाइए। 35 क्वेश्चन हम करने वाले हैं, वही सभी के सभी ऑब्जेक्टिव जिस टाइप के एग्जाम में आपको पूछेंगे फ्रेंड्स, तो आप उसके लिए पॉजिटिव एनर्जी के साथ में एकदम प्रिपरेशन हो जाइए। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग के मन में यहाँ पर क्वेश्चन एराइज करता होगा, सर बताइए आपकी Biology Class 1 की पीडीएफ कहाँ मिलेगी, Biology Class 2 की पीडीएफ कहाँ मिलेगी, या फिर सर आप ये भी बता दीजिए मुझे कि पार्ट 1 में मैं video कहाँ से देखूँ। तो देखो ये तीन क्वेश्चन के पहले मैं आंसर दे देता हूँ, उसके बाद मैं चलता हूँ पॉजिटिव एनर्जी के साथ में कहाँ पर क्लास स्टार्ट करता हूँ। तो पहली बात दोस्तों, अगर चाहते हो इसकी Biology पार्ट 1 क्लास देखना, जो चाहते हैं जूलॉजी ऑनर्स करना, जिन जिनका बायो है उन सभी को बोल रहा हूँ, या फिर जिनका इंटर में बायोलॉजी था उन सभी को, गर्ल्स या फिर बॉयज स्टूडेंट को बोल रहा हूँ मैं। तो अगर चाहते हैं इसका पार्ट 1 video देखना दोस्तों, तो आप लोगों को इसका लिंक जो है, इसका Biology पार्ट 1 का लिंक मैं दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। नहीं तो फ्रेंड्स आप जा सकते हैं हमारे चैनल educational point पर और वहाँ पर आप जा सकते हैं, यहाँ देख लीजिए प्लेलिस्ट पर, उसके बाद आप यहाँ पर टिक आउट कर सकते हैं Patna university के, के आपको यहाँ पर क्लास पर। उसके बाद दोस्तों इसमें जो भी video है आपको क्लास सभी के सभी इसमें मिल जाएगी फ्रेंड्स। तो हम यहाँ पर शुरू करते हैं पॉजिटिव एनर्जी के साथ में यहाँ पर कुछ क्वेश्चन। लेकिन दोस्तों आप लोग अपने क्वेश्चन यहाँ पे राइज जरूर होगा होगा, सर आपकी क्लास काफ़ी लेट आती है या फिर आप काफ़ी कम video बनाते हैं। तो दोस्तों मैं क्या करूँ, मुझे काफ़ी मुश्किल से आप लोग को पूरे दिन में एक से दो video बनाने का मौका मिलता है, क्योंकि मैं भी आप ही लोग की तरह स्टडी करता हूँ और स्टडी के बीच में टाइम नहीं मिल पाती है। तो चाहता हूँ दिल क्षमा, क्योंकि मैं भी बी एच यू के पीछे पड़ा हुआ हूँ। तो शुरुआत करता हूँ यहाँ से। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं यहाँ पर एक आपको नंबर 1 क्वेश्चन पर लेकर चलता हूँ, लेकिन उससे पहले यहाँ पर कुछ मैं टूल्स लेना पड़ेगा, है ना। चलिए तो यहाँ पर दोस्तों नंबर 1 क्वेश्चन है, which one is dipod structure. बताइए इनमें से कौन सा एक है वो डाइपोड स्ट्रक्चर। अब ये क्या है फ्रेंड्स, तो आप लोगों ने वाकई काफ़ी अच्छे से इसको पढ़ रखा है, डाइपोड स्ट्रक्चर क्या होता है ये बताने की मुझे आपको जरूरत नहीं है। तो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं फ्रेंड्स ए बी सी और डी। आप देख सकते हैं यहाँ पर कौन कौन सा ऑप्शन दिए हुए हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो 1 का आंसर होगा यहाँ पर जियो गेट होगा फ्रेंड्स, ठीक है। इसका फ्रेंड्स जो आंसर होने वाली है वो आपको होने वाली है जियो गेट। तो चलते हैं यहाँ पर नंबर 2 क्वेश्चन के ऊपर में। तो यहाँ पर नंबर 2 दिया हुआ है फ्रेंड्स, देख लीजिएगा, वो दिया हुआ है ऑन्सीजीनी इज रिस्पॉन्सिबल फॉर। बताइए ऑन्सीजीनी जो होता है किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, कैंसर के लिए, एड्स के लिए, या फिर ट्यूबरकुलोसिस के लिए, या फिर पोलियो के लिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर होगा 2 का आंसर ए निकल के आ जाएगा, क्योंकि दोस्तों जो आपकी होती है ऑन्सीजियोनी वो फ्रेंड्स होती है कैंसर के लिए उत्तरदायी होती है फ्रेंड्स। तो चलते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ में। तो हमारा दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, देख लीजिएगा, Which one is hydrophytic plant, बताइए भाई कौन सा इसमें जो है सो हाइड्रोफाइटिक प्लांट है। और आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जो थ्री का आंसर होने वाली है वो ए होने वाली है, ट्रापा। दोस्तों मैं जो बता रहा हूँ इसी टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगी ऑब्जेक्टिव टाइप की, तो बस उसी टाइप की आप लोगों को ट्वेल्थ की बुक उठा लेनी है बायो की, और उसकी आपको जो वीवीआई क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है वो प्रिपरेशन करनी है फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए दोस्तों आप चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ में। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तो देख लीजिए दिया हुआ है fertilization outside the body is called. बताइए क्या बोलते हैं फर्टिलाइजेशन जो आउटसाइड होता है उसको क्या बोलते हैं, इन विट्रो, इन वाइवो या फिर बोथ या फिर नन ऑफ these. तो फोर का दोस्तों आंसर होने वाली है हमारा इन विट्रो, ठीक है, इन विट्रो होगी फ्रेंड्स। दोस्तों आप चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ में। तो हमारा फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, देख लीजिएगा वर्ल्ड इन्वायरमेंट, ठीक है, world environment day is celebrated on. बताइए वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब बनाया जाता है। ये काफी बेसिक क्वेश्चन है और मुझे तो लगता है इसको जीके में शामिल करनी चाहिए। फिलहाल दोस्तों ये काफी आसान क्वेश्चन है, इसको बता सकता हूँ। पांच का आंसर कौन सा होगा बिना देखे आप लोग ही बता सकते हैं, पांच जून, ठीक है। वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे जो होता है हम लोग सेलिब्रेट किया जाता है पांच जून को। फिर जाते हैं यहाँ पर सिक्स क्वेश्चन में, तो यहाँ पर दिया हुआ है आप लोग देख लीजिएगा, तो यहाँ पर दिया हुआ है आपको Sertoli cells are found in, बताइए कहाँ फाउंड होता है भाई सर्टोल सेल्स। काफी यहाँ पर आपको काफी लीवर सेल्स में ये मिलती है, सिक्स नंबर क्वेश्चन दी हुई है, तो उसका आंसर होगा दोस्तों सिक्स का ए आंसर, ठीक है, टेस्टिस, ठीक है, टेस्टिस जो आपको पाई जाती है वो टेस्टिस में पाई जाती है। तो यहाँ पर चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में, तो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन निकल के आ जाता है, वो देख लीजिएगा, operon model is representation of. यहाँ पर आपको A B C D option दिए हुए हैं फ्रेंड्स, इसका आंसर कौन सा होगा। तो फ्रेंड्स जो सेवन का जो आंसर होने वाली है वो आपको डी होने वाली है, जेनी फंक्शन, ठीक है। Operon model is representation of gene function में ये रिप्रेजेंटेशन की जाती है। Which one is not hermaphroditic animal, बताइए इनमें से कौन सी जो है आपको हर्माफ्रोडिक एनिमल नहीं है, tapeworm, earthworm, house fly या फिर लीच। तो फ्रेंड्स जो इसका आंसर एट का जो होने वाली है वो आपको सी निकल के आएगी, ठीक है, हाउस फ्लाई। हाउस फ्लाई जो है दोस्त फ्रेंड्स वो आपको हेमोफोलिक एनिमल नहीं आती है निकल कर, ठीक। दोस्तों अब आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में, नाइन नंबर दोस्तों देख लेते हैं हम अपना, which nitrogen, which nitrogen, which nitrogenous base is absent in DNA, बताइए डीएनए में कौन सा ऐसा नाइट्रोजन जो एब्सेंट होता है। तो नाइन का दोस्तों आंसर आएगा यहाँ पर अर्लिक, ठीक है, अर्किल। फिर दोस्तों यहाँ पे टेन में क्वेश्चन, रेड डाटा बुक क्या दिखाता है, red data book include list of dash, तो आप लोग शायद बहुत बार पढ़े होंगे, तो टेन का आंसर डी होगा, ठीक है, ऑल ऑफ these, ये भी दिखाता है, ये भी दिखाता है और ये भी दिखाता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन में, देख लीजिएगा दोस्तों, Thalamus is edible part of, बताइए इडिबल पार्ट थैलमस जो है, थैलमस थैलमस वो किस चीज़ का इडिबल पार्ट है? अलेवन का आंसर जो है इसका आंसर बी आएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर देखो रियल सच्चाई बताता हूँ कि मेरा बायो से कोई भी नाता नहीं है और नहीं मैं बायो कभी पढ़ा हूँ, क्योंकि मैं खुद मैथ का स्टूडेंट हूँ फ्रेंड्स। तो चाहता हूँ माफ़ी यार, क्योंकि कुछ प्रोनाउंसिएशन में मुझे गलती हो सकती है, तो please girls and boys student यहाँ मैनेज आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। तो बस मैं आपको एक ओवर भी बता रहा हूँ, इसको लेकर मत चलना, बस मैं आपको बता रहा हूँ बीवाई क्वेश्चन जो एग्जाम में आ सकती है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में, तो देख लीजिएगा फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, D N E, D N A is genetic material of, बताइए डीएनए जो होता है किस चीज़ का जेनेटिक मटेरियल होता है? तो आपके सामने ए बी सी डी का ऑप्शन दिया हुआ था, क्या इसका आंसर हो फ्रेंड्स होगा? तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर निकल के आएगी ट्वेल्व का, वो आपको निकल के आ जाएगी बी नंबर, ठीक है, bacteria phages, DNA is genetic material of bacteria phages. Population explosion result in dash, तो किसमें होती है रिजल्ट, किसमें आती है पॉपुलेशन का? थर्टीन का आंसर डी निकल के आएगा, ऑल ऑफ these, ठीक है, reduction in income, reduction in land, reduction in minerals minerals, ठीक है। फिर दोस्तों आते हैं अपने इस क्वेश्चन में, एक्रोसोम इज पार्ट ऑफ, बताइए एक्रोसोम जो होता है किस चीज का पार्ट होता है? तो वो इसका आंसर ए निकल के आएगा, head of human sperm. ए आपको जो होता है ह्यूमन स्पर्म का हेड होता है। तो चलते हैं अपने इस क्वेश्चन में, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह से शुरू होती है, यहाँ पर देख लीजिएगा। फिर क्वेश्चन कर रही है which one is bacterial, which one is bacterial devices, ठीक है, डिजीज कौन है इसमें फिफ्टीन नंबर में? दोस्तों फिफ्टीन नंबर जो आंसर होगा वो आपको निकल के आ जाएगी हमारी D, all of these, which one is bacterial disease, तो इसका आंसर डी निकल के आ जाएगा, ये भी ये भी ये भी। दोस्तों आपके सिक्सटीन नंबर में काफी आसान क्वेश्चन, काफी बेसिक सा question, chromosome number in a human being male is dash, बताइए कितनी होती है क्रोमोसोम ह्यूमन बींग्स के अंदर में? तो फ्रेंड्स इसका 44 प्लस एक्स वाई, ठीक है, 44 प्लस एक्स वाई इसका निकल के आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, यहाँ पर Actibaluria is type of dash, Actibaluria दोस्तों जो होता है वो किस चीज का टाइप होता है फ्रेंड्स? तो इसका इसका जो आंसर निकल के आ जाएगा फ्रेंड्स सेवेंटी नंबर का, वो आपको बी नंबर आएगा, एल्गी, ठीक है, एक्टिव बैक्टीरिया जो टाइप होता है वो एल्गी टाइप का होता है। फिर दोस्तों आते हैं एटी नंबर में, यहाँ पर cleistogamous flowers are always self pollinated, cross pollinated या बोथ या फिर नन। तो एटीन का जो आंसर आएगा फ्रेंड्स वो आपको ए निकल के आ जाएगा, self pollinated. Flow of energy in food chain of an ecosystem is dash, तो फ्रेंड्स जो 19 का आंसर होगा वो आपको ए निकल के आ जाएगा। यहाँ देख लीजिए यूनिडायरेक्शन।
दोस्तों अब आते हैं यहाँ पर ट्वेंटी नंबर से, देख लीजिए फ्रेंड्स फटाफट, which blood group is called universal donor. बताइए कौन से ब्लड ग्रुप को हमने यूनिवर्सल डोनर बोलते थे? ये शायद मेरे ख्याल से हर स्टूडेंट को पता होगा, ओ को, ठीक है, ओ पॉजिटिव, ठीक है। Which one is synaptic ratio of monohybrid cross, क्या होता है भाई इस दोनों में आपको, तो ये आप रट लीजिएगा 3.1, ठीक है, 3.1 निकल के आ जाएगा। फिर देखो यहाँ देख लीजिएगा, यहाँ पर rhino sanctuary is located is which state, बताइए कहाँ स्टेट, किस स्टेट में लोकेटेड करता है, काफी फेमस यहाँ पर है ये, तो वो आपको आंसर हो जाएगा 22 का असम में, ठीक है, असम में करता है यहाँ पर। तो 23 नंबर से देख लीजिएगा friends, formation of M R N A, एक मिनट एक मिनट मैं इसको ठीक कर लेता हूं ताकि मैं आप लोग कलर चेंज करके बता सकूं। Formation of M R N A for D N A is called, क्या कहलाती है 23 नंबर के। 23 की जो आंसर होगी दोस्तों सी निकल कर आएगी, translation. The safe noise level fixed by W H O, कितनी सेफ की गई है आपको फिक्स्ड लेवल, तो फ्रेंड्स 24 का आंसर निकल के आ जाएगा आप लोगों को दोस्तों ए नंबर, ठीक है, 20 से 30 डेसिबल आपको की गई है। दोस्तों यहाँ पर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ में, तो हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में देख लीजिएगा, मलेरिया इज कॉज्ड बाय, बताइए क्या फ्रेंड्स इसका होगा, मलेरिया जो होती है किस कारण से हो जाती है, कौन सी कॉज है इसकी, तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर आएगा फीमेल एनोफियल्स, फीमेल एनोफियल्स से होती है, ना कि मेल एनोफियल्स से। Bio fertilizer is present in root nodules of which non leguminous plant, इसका आंसर 26 का कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स, 26 का आंसर ए हो जाएगा आपको एस्टोबैक्टर। फिर दोस्तों आते हैं 27 नंबर में हमारा, देख लीजिएगा, which bacterium is used in formation of curd from milk, कौन से बैक्टीरिया यूज किया जाता है आपको कर्ड, तो ये शायद मेरे ख्याल से हर स्टूडेंट को पता होगा, लैक्टोबैसिलस, ठीक है, काफी बेसिक क्वेश्चन था यहाँ पर। फिर दोस्तों यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर inheritance of acquired character was given by, 28 का आंसर क्या होगा दोस्तों, 28 का बी हो जाएगा आपको लैमार्क, ठीक है। दोस्तों आप यहाँ आते हैं 20, यहाँ पर आपको आगे चलता हूँ 28 का 29 से, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर शायद मेरे ख्याल से खराब हो चुकी है, एक मिनट, हाँ, in which of the following species, ठीक है, plant seeds are produce through apomixis, क्या होगा दोस्तों 29 का दोस्तों सी निकल कर आएगा, क्या आपको आ जाएगा क्रेटस एंड मैंगो। फिर तो कोई यहाँ पर आप आए question, genes present on same locus having different expressions are called, तो क्या बोलेंगे भाई उसको, तो देखिए यहाँ पर आपको जो है इसका आंसर आपको सी निकल के आ जाएगा ऑन्कोजीनी, ठीक है।
तो चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ में, देख लीजिएगा। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्लेवर सेवर इज ए, बताइए क्या होता है फ्लेवर सेवर? तो यहाँ पर इसका आंसर सी निकल के आ जाएगा हमारा ट्रांसजेनिक टोमेटो। फिर दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, the specific sequence, the specific sequence of DNA recognised by restriction आपको इंडोन्यूक्लियस आर डैश। तो फ्रेंड्स इसका आंसर निकल जाएगा हमारा ए नंबर, ठीक है, पढ़ लीजिए आप दोस्तों। अब चलते हैं यहाँ पर उसके बाद क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट सम क्वेश्चन और है तो उसे भी देख लेते हैं हम। Which of the following nematodes infect the root of tobacco plant? तो इसका दोस्तों जो आंसर हो जाएगा आपको बी नंबर निकल कर जाएगा, cry I A S. A molecular technique, ठीक है, a molecular technique in which multiple copy of the desired gene is synthesised in vitro is called as. तो इसका दोस्तों आंसर आ जाएगा हमारा बी नंबर पीसीआर। फिर दोस्तों यहाँ पर देख लीजिएगा, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन चलता है, यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है, देख लीजिएगा मैं दिखा देता हूँ। सोनालिका, ठीक है, Sonalika are Kalyan Sona are high yielding disease resistance variety of, तो इसका आंसर दोस्तों बी निकल के आ जाएगा वीट। तो दोस्तों इस तरह से मैंने जो अपना था आपको ट्वेंटी थर्टी फाइव क्वेश्चन मैंने इसका कोर्स खत्म कर दिया। मैं इसका पार्ट थ्री भी जल्द लेके आ जाऊंगा आप लोग कमेंट के अनुसार, जितना लाइक पहुंचाओ उतना जल्दी से क्लास पार्ट थ्री निकल के आ जाएगी। और फ्रेंड्स अगर आज की video अच्छी लगी तो नीचे जरूर कमेंट करना, खराब लगी जरूर कमेंट करना। मुझे पता है कि आप लोग को यहाँ पर ना तो अच्छी लगी होगी ना तो ख़राब लगी होगी, कुछ चीज़ समझ में अभी आई होगी, कुछ चीज़ समझ में नहीं आई होगी, जो सीरियसली है, क्योंकि मैं भी आप ही लोग के तरह एक स्टूडेंट हूँ। इसलिए मैं दोस्तों मैं मुझे जो भी होगी मैं आपको अपने अनुसार जो भी होगा मैं आपको करूँगा और कोशिश करूँगा जल्दी जल्दी क्लास लाने के लिए फ्रेंड्स। और हमेशा मैं आपको बोली थी आप पीडीएफ चाहिए तो आप जा, जा सकते हैं टेलीग्राम चैनल पर, लेकिन आपको माफ़ करना आंसर नहीं मिलेगी। व्हाट्सअप आओगे तो मुझे आपको आंसर शीट के साथ मैं दे दूंगा, नहीं तो आपको video देखनी पड़ेगी पूरी की पूरी। तो बस यार आज के video में इतना ही। अगर video अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी अगर न्यू मेंबर कर लीजिए। गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।